आज हम बात करेंगे मिडिल ईस्ट के दो प्रमुख देशों Israel और Iran के बीच चल रहे विवाद की, जिसकी जड़ें इतिहास से जुड़ी हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्यों Iran और Israel के बीच युद्ध के आसार बने हैं, इनमें से कौन सा देश ज़्यादा ताकतवर है और किस देश को दुनिया के ज़्यादा देशों से समर्थन मिलेगा, और अगर ये संघर्ष युद्ध में बदलता है तो भारत के लिए इसके क्या मायने होंगे। Israel और Iran के बीच संघर्ष की शुरुआत Israel के गठन के साथ होती है। 1947 में Iran ने United Nations partition plan for Palestine के खिलाफ वोटिंग करी थी और साथ ही 1949 में भी Israel को यूएन में शामिल करने के खिलाफ वोट डाला था। पर हालात बदले 1953 के बाद, जब Iran में कू हुआ और pro western leader Mohammad Reza Pahlavi Shah of Iran बने। इस समय Israel और Iran के रिश्तों में सुधार आया और Iran टर्की के बाद दूसरा मुस्लिम मेजॉरिटी देश बना जिसने Israel को एक देश के रूप में मान्यता दी। पर एक बार फिर इन देशों के रिश्तों में बदलाव आया 1979 में Iran में हुई क्रांति के बाद। तब Iran ने Israel के साथ सभी राजनयिक और व्यापारिक संबंध तोड़ दिए। नई इस्लामी सरकार ने Israel को एक राज्य के रूप में मान्यता नहीं दी और Israel के अस्तित्व को खतरा माना। नब्बे के दशक में Israel ने Iran के प्रति एक आक्रामक रुख अपनाया। इस दौरान दोनों देशों के बीच साइबर हमले, गुप्त हत्याएं और प्रॉक्सी समूह के माध्यम से लड़ाई जैसी घटनाएं हुईं। Israel ने Iran के परमाणु कार्यक्रम को अपने लिए एक बड़ा खतरा माना, जबकि Iran का कहना है कि उसके परमाणु कार्यक्रम शांतिपूर्ण है। इस बीच तेहरान का मानना है कि Israel और अमेरिका ने 2000 के दशक की शुरुआत में स्टक्सनेट कंप्यूटर वायरस से Iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए यूरेनियम एनरिचमेंट करने वाले सेंट्रीफ्यूग्स को टारगेट किया था। Iran ने लंबे समय से लेबनान में हिजबुल्लाह और गाजा में हमास जैसे ग्रुप्स का समर्थन किया है, जिनके साथ Israel का आर्म कॉन्फ्लिक्ट रहा है, जिससे दोनों राष्ट्रों के बीच तनाव और बढ़ गया है। ये सब बीते सालों में इनके बीच संघर्ष की वजह है, पर अब हम ये देखते हैं कि आज के समय क्यों Israel Iran के बीच war का खतरा बना हुआ है। Israel ने एयर स्ट्राइक से Iran की सीरिया की काउंसलेट को धराशायी कर दिया, जिसमें Iran के दो जनरल और पांच ऑफिसर मारे गए। Israel Iran के मिलिट्री ऑफिशियल्स को टारगेट करता रहा है, जो सपोर्ट करते रहे हैं मिलिटेंट ग्रुप्स का, जो Israel से गाजा और उसके लेबनान बॉर्डर पर लड़ते रहे हैं। अक्टूबर सेवन के बाद जब से गाजा war शुरू हुआ है, तब से क्लैशेस बढ़ी हैं Israel और Iran बैक ग्रुप्स हिजबुल्लाह और हमास के बीच। Israel और Iran के बीच प्रॉक्सी वॉर्स चलते रहे हैं, जहां Iran अपने प्रॉक्सी ग्रुप से Israel पर अटैक कराता है, वहीं Israel Iran के न्यूक्लियर साइंटिस्ट और मिलिट्री लीडर्स को टारगेट करता रहा है। पर इस बार Iran ने प्रॉक्सीज का यूज ना करके Israel पर डायरेक्ट अटैक किया है और 300 से ज़्यादा मिसाइल्स और ड्रोन्स लॉन्च किए हैं। Israel के advance multilayered air defence system की वजह से इस अटैक से Israel ने अपने आप को बचा लिया और उसे बहुत कम नुकसान झेलना पड़ा। पर यह डायरेक्ट अटैक था Israel पर Iran की तरफ से और इसीलिए सबको लगता है Israel बदले में Iran पर अटैक करेगा।
अगर Israel और Iran के बीच में सच में war होता है तो दोनों देशों में से किसके पास एडवांटेज होगा? अगर मिलिट्री कैपेबिलिटीज को देखा जाए तो टैंक्स, टोड आर्टिलरी की बात की जाए तो Iran ज़्यादा स्ट्रांग है, पर इन सब का रोल ज़्यादा नहीं होगा क्योंकि ग्राउंड इन्वेजन की बात करें तो Iran से Israel आने में इराक, जॉर्डन पार करना होगा। ऐसे ही नेवी का भी इतना रोल नहीं होगा, इसीलिए एयरफोर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। Iran के पास बहुत पुराने एयरक्राफ्ट्स हैं और ये इनकी वीकनेस भी है। Chengdu J seven, F five, F fourteen Tomcat हैं जो नाइनटीन सेवेंटीज़ के फाइटर जेट्स हैं। इनके पास मिग ट्वेंटी नाइन सबसे लेटेस्ट है। वहीं Israel के पास F thirty five, F fifteen, F sixteen है और ये एक बड़ा एडवांटेज है। Iran और Israel के बीच न्यूक्लियर वॉरहेड्स में Israel आगे लग सकता है, पर Iran के पास एनरिच यूरेनियम है जिससे वो न्यूक्लियर वेपन्स बना सकता है। अब अगर बात करी जाए साइबर कैपेबिलिटीज़ की तो आप सोच सकते हैं कि इसमें Israel आगे होगा, पर नेशनल साइबर पावर इंडेक्स में Iran को दसवीं पोजीशन दी गई है, वहीं Israel है उन्नीसवें स्थान पर। तो दोनों कंट्रीज के पास अपने अपने एडवांटेजेस हैं, पर कहीं ना कहीं Israel का पलड़ा थोड़ा ज़्यादा भारी लगता है। पर जब एक्चुअल war होता है तो क्या होगा ये कह पाना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि जैसा रशिया यूक्रेन war में हुआ, किसी ने नहीं सोचा था कि रशिया को यूक्रेन के खिलाफ इतना लंबा war लड़ना पड़ेगा और इतनी मुश्किलें आएंगी। अब अगर हम ग्लोबल सपोर्ट की बात करें तो ये इस पर निर्भर करेगा कि कौन पहले war स्टार्ट करेगा। Israel को यूएस और यूरोप का सपोर्ट मिलेगा, पर यूएस का कहना है कि अगर Israel ने पहले अटैक करा तो हम साथ नहीं देंगे। वैसे ही अगर Iran ने पहले war शुरू किया तो रशिया और चाइना जैसी कंट्रीज के लिए भी मुश्किल होगा उसका साथ देना। अब ये देखते हैं कि इस कॉन्फ्लिक्ट से भारत को कैसे फ़र्क पड़ेगा। भारत के Israel और Iran दोनों से स्ट्रैटेजिक टाइज हैं और दशकों से इन दोनों के बीच अपने आप को बैलेंस करते आया है। पर अगर ये दोनों देश war की तरफ गए तो ये बैलेंस मेंटेन करना मुश्किल हो जाएगा भारत के लिए। भारत की डीप स्ट्रैटेजिक रिलेशनशिप है Israel से, दोनों के बीच डिफेंस और सिक्योरिटी पार्टनरशिप है। साथ ही Iran के साथ भी स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है और तेहरान भारत का मेजर सप्लायर है क्रूड ऑयल का। चाबहार एक और स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक प्रोजेक्ट है जो गेटवे की तरह काम करता है भारत के लिए अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया में। इन्हीं सब वजहों से भारत यही चाहेगा कि ये सिचुएशन डी एस्केलेट हो जाए और war की सिचुएशन ना आए। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो do like and subscribe the channel. Thanks for watching. See you in the next video. Bye bye.